हेलो दोस्तों, आपका मेरे चैनल में स्वागत है। इस वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा कि आप Mobile phone में कैसे यूट्यूब का thumbnail बना सकते हैं बहुत ही आसानी से। इसके लिए आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करनी पड़ेगी जिसका नाम है canva। तो जब आप प्ले स्टोर में जाएंगे, आप सर्च कर लेना canva, जहां आपको मिल जाएगी। मैंने पहले ही इंस्टॉल कर रखी है, सो मैं इसको ओपन कर लूँगा एप्लीकेशन को। आपको इसमें सिंपली साइन अप करना पड़ेगा जीमेल से, या फिर आप फेसबुक से भी कर सकते हैं। मैं गूगल से इसको साइन अप कर लेता हूँ। अगर आप नए हैं, canva को कभी यूज़ नहीं किया, don't worry, ये बहुत ही ईजी टू यूज़ एप्लीकेशन है। मैं आपको सिखा दूंगा स्टेप बाय स्टेप कि आप कैसे बनाना है कोई भी thumbnail। सो ये रहा अपना हमारा इंटरफेस, जहाँ सर्च कर लें youtube thumbnail, जहाँ यूट्यूब का thumbnail आ गया। और जहाँ आपको बहुत सारे प्रीमेड thumbnail टेम्पलेट्स मिलेंगे जो कि पहले से ही बने बनाए हैं, आप उसको एडिट कर सकते हैं। इस, इसमें आप देख सकते हो कि जहाँ प्रो thumbnail भी हैं जो कि पेड सर्विस है, अदरवाइज़ फ्री टेम्पलेट्स भी बहुत सारे मौजूद हैं इस canva के ऊपर। सो don't worry, आप जहाँ तो जहाँ स्क्रैच से क्रिएट कर सकते हो, बिल्कुल ही आपको नया करना पड़ेगा डिज़ाइन, या फिर आप बनाए बनाए डिज़ाइन को एडिट कर सकते हो। जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं आपको एक डिज़ाइन एडिट कर कर दिखाता हूँ, कोई भी चूज़ कर लें आप डिज़ाइन। Let's see, कोई अच्छा सा चूज़ कर लेते हैं हम डिज़ाइन को। तो ये रहा बेल बेल बेल, इसको एडिट, एडिट कर लेते हैं। इसको मैंने क्लिक कर लिया और अब अभी ये डिज़ाइन लोड हो रहा है। सो ऐसा इंटरफेस है canva का। आपने अगर जैसे मान लो कि आपने इसकी इस लड़की की इमेज को रिप्लेस करना है, जैसे कि इसको मैंने क्लिक कर दिया, जहाँ रिप्लेस की आपको ऑप्शन दिख रही है, तो मैं रिप्लेस के ऊपर क्लिक कर लेता हूँ, अलाउ कर देता हूँ इसको परमिशंस को, जहाँ से मैं अपनी इमेज को अपलोड कर लेता हूँ। जहाँ से अपलोड पर अपलोड इमेजेस, फिर मैं कोई भी इमेज को सिलेक्ट कर ले, एज मेरे पास ऑलरेडी ही इमेजेस अपलोडेड हैं, सो जे मैं इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ। जहाँ जैसे मान लो कि आपने इसको टेक्स्ट को एडिट करना है, इसके ऊपर क्लिक कर कर आप कुछ भी लिख दें, जैसे कि मैं लिख लेता हूँ यूट्यूब, इसको जैसे कि आप देख सकते हो ये टेक्स्ट थोड़ा सा मतलब कि नेक्स्ट लाइन में आ रहा है, जहाँ से आप एक्सपेंड कर लें। ऐसे आप इसको ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हैं। जहाँ अगर आपने इसका साइज़ छोटा करना है, सिंपली आप ऐसे इस कॉर्नर से आप इसका साइज़ छोटा बड़ा कर सकते हैं फॉन्ट का। जैसे कि मान लो मैंने जहाँ लिख दिया, जहाँ मैं लिख देता हूँ कुछ, जैसे कि मैं अपना नाम ही लिख लेता हूँ हरमन, जैसे कि मैंने लिख दिया गाइज। अगर आपने कोई स्टाइलिश फॉन्ट यूज़ करना है तो जहाँ से आप फॉन्ट की ऑप्शन है सेकंड, इसके ऊपर क्लिक कर लें और जहाँ से कोई भी चूज़ कर लें, जैसे कि जे वाला काफ़ी फैंसी मॉडर्न सा है और जे भी यूज़ कर सकते हैं। Let's use some anything else.
तो चलो ये चूज़ कर लेता हूँ मैं फ़ॉन्ट को। सो, अगर आपने बैकग्राउंड को चेंज करना है गाइस इसके ऊपर क्लिक कर लें। बैकग्राउंड के ऊपर या तो आप रिप्लेस इमेज के साथ रिप्लेस कर सकते हैं कोई भी बैकग्राउंड की, अगर आपके पास कोई भी इमेज है, जहाँ से आप फ़ोटोज़ पर क्लिक कर सकते हो जो कि इसमें ऑनलाइन अवेलेबल मिलती हैं फ़ोटोज़। जैसे कि मान लो वेल कोई हम टेक्सचर रिलेटेड करते हैं कुछ, जहाँ से आप बैकग्राउंड कैटेगरी सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि जहाँ सर्च भी कर सकते हैं बैकग्राउंड बेल ब्लू का बैकग्राउंड, जहाँ ब्लू के बैकग्राउंड जो प्रो है वो एक्चुअली में गाइस पेड, जो पेड सर्विस है उसमें है, बाकी फ्री हैं। जैसे कि इसको क्लिक कर लिया, ये ब्लू बैकग्राउंड लग गया हमारा। इससे आप एक टेक्स्ट को कहीं भी प्लेस कर सकते हैं। जहाँ देख सकते हैं फ़ॉन्ट साइज़ जहाँ से भी एडजस्ट कर सकते हैं, जहाँ से आपने अगर इटैलिक करना है, बोल्ड करना है, जहाँ से कैपिटल बोल्ड ऐसे भी कर सकते हैं। जहाँ से स्पेसिंग, लेटर की स्पेसिंग अगर आपने बढ़ानी है, कम करनी है, जहाँ से बहुत सारे ऑप्शन है। जैसे ट्रांसपेरेंसी, आपने अगर इसको ट्रांसपेरेंट करना है सो आप इसको जैसे कि इसके अगर अभी तो इसके बैक साइड में है इमेज मेरी, इसको आप आगे भी ले आ सकते हो। बिल्कुल आपने कॉर्नर पर जाकर जहाँ आपको पोजीशन मिलेगी, जहाँ ब्रिंग टू फ्रंट भी लिख सकते हैं, फॉरवर्ड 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 के ऊपर क्लिक कर लें, जहाँ आप इसको ऐसे रिसाइज कर सकते हैं। अगर आपने ये इमेज नहीं यूज़ करनी तो गाइस इसको ऊपर डिलीट कर दें, जहाँ डिलीट इमेज, जहाँ इसको भी डिलीट, आप सीधा सिंपली प्लस पर क्लिक कर कर जहाँ से कोई भी, जहाँ आपको ऑप्शंस मिलेगी, जैसे कि ये टेम्पलेट की ऑप्शन है, जहाँ एलिमेंट्स हैं, एलिमेंट्स गाइस होते हैं जैसे कि ये शेप्स हो गई काफ़ी सारे, जैसे कि स्टिकर्स भी लगा सकते हैं आप। चलो कोई शेप यूज़ करते हैं, जैसे कि जहाँ ग्राफिक्स भी हैं काफ़ी सारे, जैसे कि आप let's see इस ग्राफिक को यूज़ कर लेते हैं, जहाँ इसका कलर चेंज कर लेते हैं। कलर के ऊपर क्लिक कर कर जहाँ से आप कोई भी एडजस्ट कर सकते हैं कलर्स, जहाँ से कलर की ह्यू चेंज कर सकते हैं। Let's use this one. इसकी ओपेसिटी भी कम कर लेते हैं थोड़ी सी। सो गाइस जैसे कि मान लो जे मैं बस आपको सैंपल ही दिखा रहा हूँ इसका, इससे भी आप बेटर बना सकते हैं। जहाँ से आप प्लस कर कर जहाँ अगर टेक्स्ट और ऐड करना है, जहाँ टेक्स्ट पर हेडिंग ऐड करनी है, सबटाइटल, जहाँ टेक्स्ट भी हैं बने बनाए से वो भी यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि ये वाला है न्यून स्टाइल का है ऑलरेडी, तो इसको आप एडिट कर लें। जैसे कि लिख लेता हूँ मैं जहाँ पे canva लिख लेता हूँ, इसको मैं इसके ऊपर क्लिक कर कर इसको छोटा साइज़ कर कर जहाँ कॉर्नर पे प्लेस कर लेते हैं।
ये तो गाइस सैंपल ही दिखा रहा हूँ आपको। तो जहाँ से आप इमेज अपलोड कर सकते हैं, जहाँ तो बहुत सारा कुछ ऑप्शन है आप गाइस, आप एक्सप्लोर कर लेना। सो अगर आपने इमेज को सेव करना है अपने Mobile phone पे, सिंपली जहाँ राइट साइड के ऊपर डाउनलोड के ऑप्शन है इसके ऊपर क्लिक कर लें। Then कुछ सेकंड्स के लिए वेट कर लें जब तक कि ये आपकी इमेज रेंडर हो रही है स्क्रीन के ऊपर। जहाँ आप अगर किसी आ, मतलब कि किसी को शेयर करनी है जहाँ से शेयर कर सकते हैं, व्हाट्सएप के ऊपर, फेसबुक के ऊपर। अदरवाइज़ आपकी गैलरी में जहाँ लिखा हुआ है सेव हो गई है। सो देखते हैं कि गैलरी में सच में सेव हुई है या नहीं। Let's see. सो ये रही गाइज इमेज आपकी। So thanks for watching video guys. मैं और भी ट्यूटोरियल लेकर आऊँगा।